आइए दोस्तों, आज हम आपको churidar pajami ki cutting और विद स्टिचिंग ये दोनों ही बताएंगे। इसके लिए हमने ये कपड़ा ले रखा है और ये कपड़ा है हमारे पास थोड़ा ज़्यादा है। ये देखिए, हल्की हमने प्रेस लगा ली थी। ये चार तय में कपड़ा है, तो इसको हम ऐसे नापेंगे। ये देखिए सत्तर सेंटीमीटर करीब आ रहा है, तो ये दो अस्सी कपड़ा है और ये हमारे पास इसका नाप है। तो ये सैंतीस इंच इसकी लंबाई है, दस इंच मोरी है, क्योंकि ये औरेब होता है तो मोरी एकदम फिट नापी जाती है, वो औरेब में फिर बढ़ जाता है। ये घुटना है और ये तेईस इंच थाई है। और इसको टोटल हमें तैयार जो करना है वो पचपन इंच करना है। तो इसको किस तरीके से काटेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। नाप को मैं सामने रख लेता हूँ। ये देखिए, ये जो कपड़ा है, सबसे पहले हम इस कपड़े को इस तरीके से खोलेंगे। इसको खोलने के बाद में आप देखिए, कुछ लोग इस तरीके से काट देते हैं, जैसे ये यहाँ से काटा नहीं कपड़ा और इसको इस तरीके से फोल्ड कर दिया। इसको फोल्ड करने के बाद में आप इस तरीके से काटेंगे, pajami आपकी कट जाएगी। मगर बनने के बाद में आपने देखा होगा कई बार कि एक टांग छोटी हो जाती है और एक बड़ी हो जाती है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, जो ये कपड़ा है इसको हम बीच सेंटर से ऐसे हम काटेंगे। ये देखिए इस तरीके से काटने के बाद में हमने एक पल्ला जो है इधर वाला इस साइड में लेके जाना है और उस साइड वाला इधर लेके जाना है। ये देखिए, ये इस तरीके से इसको हम इस तरीके से रखेंगे। तो इसको बिछाने से पहले आप इस पल्ले को इस तरीके से ये तो कौन फोल्ड कर लें। ये देखिए, ये इस तरीके से हो जाएगा। तो इसको इस तरीके से फोल्ड करके आप इसको इस तरह हटा देंगे। फिर ये दूसरा वाला पल्ला जो है इसको इस तरीके से ही फोल्ड करेंगे ये, और ये देखिए इसको इस तरीके से बिछाएंगे। ये देखिए, और जो हमने दूसरा वाला पल्ला फोल्ड करा था फिर हम उसको उठाएंगे। ये देखिए, वो मैंने इसलिए बिछा दिया है ऐसे करके और ये फोल्ड करके अलग हटा दिया है ताकि आपका एक रुख का ये देखिए ये भी इस तरीके से आ जाएगा। अगर हम इसको पल्ले को ऊपर नीचे नहीं करेंगे तो हमारे दोनों ये अंदर चले जाएंगे, ये कन्नी से कन्नी मिल जाएगी। अब हमने एक हटा के इधर से घुमा दिया है तो ये कन्नी भी ऊपर आएगी और ये वाली कन्नी भी ऊपर आएगी। तो इसको इस तरीके से हम कन्नी से कन्नी मिला लेंगे। ये देखिए, इसको मिलाने के बाद में हल्की सी अगर आपके पास प्रेस गर्म है तो इसकी ये सेंटर से ऐसे आप हल्की सी प्रेस लगा लेंगे ये, ताकि ये आपकी क्रीज बन जाए इस तरीके से।
ये देखिए, ये प्रेस लगाने के बाद में अब आप इसको इस तरीके से बिठाएंगे बराबर दोनों। ये देखिए, ये बैठ गई है बिल्कुल। अब ये हमारे पास जो फट्टी है इससे हम दोनों फट्टी उठाएंगे। हमें सबसे पहले ये नीचे की साइड जाना है, इस तरीके से हमें ये निशान लगाना है और एक फुट का ये लगा लेना जो हमें फोल्ड करना है। अब ये हमारी दस इंच मोरी थी तो हम इसको दस इंच रखेंगे क्योंकि ये औरेब है, फिर ये बढ़ जाएगा। और ये देखिए, जैसे हम सलवार में काटते हैं पाँच इंच निकाल के बेल्ट, उसी तरीके से काटेंगे हम। ये हम यहाँ से नीचे से लगाएंगे पचपन इंच। ये देखिए इस तरीके से जाएंगे, फिर यहाँ ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे हम ये पाँच इंच बेल्ट का कम करके ये लगा लेंगे निशान। उसके बाद में हम जैसे आसन हम सलवार में लेते हैं तो ये औरेब होता है यहाँ पे, तो इसका आसन का निशान जो हम लगाएंगे वो नौ इंच पे लगाएंगे। इसको फिर वापस यहाँ खींच देंगे और ये जो सैंतीस इंच लंबाई है हमारी pajami की, यहाँ निशान लगा लेंगे। सैंतीस इंच पे निशान लगाने के बाद में ये पंद्रह सोलह इंच चौदह इंच पे घुटना आता है, तो एक निशान ये लगा लेंगे। ये देखिए, इन निशानों को सबको स्केल की मदद से सीधा ऐसे कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से और इस तरीके से। ये हमारा घुटना है। यहाँ यहाँ पे जो आएगी हमारी ये मोरी आती है नीचे वाली, क्योंकि ये घुटना आ गया तो इतना जो बीच है ये पंद्रह सोलह इंच का, इसमें हमारी जो चूड़ी पड़ेंगी वो आएगी। तो हमने जो दस इंच मोरी नापी थी जो नीचे रखी है, यहाँ पे दस इंच नहीं रखेंगे, यहाँ पे ग्यारह इंच रखेंगे, क्योंकि ये थोड़ा चढ़ते चढ़ते जब चुन्नट आएगी तो ये इतना ऊपर आ जाएगा, तो ऊपर का हिस्सा थोड़ा बढ़ जाता है, तो इसके लिए आधा इंच नीचे से बढ़ा के रखेंगे। फिर हमने घुटना जो सत्रह इंच नाप रखा था, तो ये देखिए सत्रह का आधा साढ़े आठ, क्योंकि ये बंद वाला हिस्सा इधर साइड में है तो उसके हिसाब से ये चौथाई हिस्सा हमें लेना, डबल लेना पड़ता है। सत साढ़े आठ, साढ़े आठ का डबल हो गया सत्रह इंच। इसके हिसाब से घेरा अगर उन्होंने मांगा है आपसे कि अगर मुझे घेरा ज़्यादा चाहिए तो आप इसको पंद्रह या सोलह इंच भी रख सकते हैं, सत्रह भी रख सकते हैं, नहीं तो इस साइज़ के हिसाब से पंद्रह इंच घेरा बहुत है, क्योंकि ये औरेब होता है, तो पंद्रह इंच का ये निशान लगा लेंगे। और ये देखिए पंद्रह इंच का ये ऊपर निशान लगा लेंगे। अब थाई का जो निशान लगाना है हमें, थाई का निशान यहाँ नहीं लगाना है, ये आसन वाली जगह पे। थाई का निशान pajami में हमेशा ढाई इंच या दो इंच नीचे लगाते हैं। जो हमने तेईस इंच का निशान थाई है हमारी, वो इस तरीके से हम साढ़े ग्यारह इंच ये थाई का हमने ढाई इंच पे लगाया है। देखिए ये ढाई इंच या दो इंच नीचे लगाएंगे और फिर उसके बाद में ये सेफ पट्टी से इस तरीके से यहाँ से ये यहाँ पे आप मिला देंगे। उसके बाद में ये निशान इस तरीके से, और ये वाला निशान इस तरीके से। जब ये सारे निशान लग जाएंगे, ये जो इतनी जगह बचेगी इसको आप इस तरीके से गुलाई कर देंगे और ये सीधे वाले स्केल से ऐसे करके ये निशान लगा लेंगे। उसके बाद में आप अगर कटिंग करने से पहले ही निशान लगा लें कि हमें इस, क्योंकि इस साइड में हमें मार्जिन छोड़ना होता है, तो यहाँ पे तो इतना मार्जिन रखा जाएगा आधा इंच का। फिर आपको इसके अंदर जितना भी मार्जिन रखना है, एक इंच या डेढ़ इंच या दो इंच, आप उस हिसाब से मार्जिन में ये निशान लगा लीजिए। ये देखिए, और अगर आपको अंदाज़ा है कि हमें एक बराबर काट लेंगे तो आप निशान ना भी लगाएं और काट सकते हैं। ये देखिए, यहाँ से तो ये बराबर कटेगा, ये इस तरीके से, ये वाली साइड भी बराबर कटेगी। जब हम यहाँ पे आएंगे तो हमें ये मार्जिन इसमें देना है, क्योंकि कहीं बाई चांस अगर लूज टाइट करना पड़े तो आप कर सकते हो। देखो इस तरीके से ये काट लेंगे और ये नीचे वाला हिस्सा जो हमने ये मार्जिन का छोड़ा है इसको भी हम ऐसे काट देंगे। काटने के बाद में ये जो निशान लगाए हमने, इन सारे निशानों पे इस तरीके से ये टक लगा लेंगे। ये देखिए, वो जब हम जुड़ाई करेंगे तो मैं बताऊंगा ये मैंने किस लिए लगाए हैं। फिर ये कपड़ा हम हटा देंगे। इसके बाद में हमें करना है कि जो ये ज्वाइंट हैं दो, हमें ये काटने हैं। ये देखिए, इसको हम इस तरीके से, ये जो हमारा छोटा वाला पल्ला है इसको निकालेंगे और एक दूसरा वाला जो है इसको भी निकाल लेंगे। ऐसे करके निकाल के और ये दोनों कन्नी से कन्नी मिला के जो ये राउंड वाला सेट होता है ना, ये वाला, इसको ऊपर कर लेंगे ऐसे करके, ऐसे रख के। और ये देखिए, ये जो किनारा है यहाँ पे आधा इंच या पौना इंच जितना आप मार्जिन लेंगे कन्नी से कन्नी, ये देखिए पौना इंच के करीब मैंने रखा है। इसको इस तरीके से रख के और ये काट लेंगे। ये देखिए, ये इस तरीके से ये हमारी pajami ki cutting हो गई। अब इसमें मियानी लगाना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर मियानी नहीं लगाएंगे ना तो आसन की जगह से ये कई बार बैठने के बाद में फट जाती है। तो हम देखिए इस तरीके से ये कपड़ा यहाँ से ले लेंगे इस तरीके से, और ये मियानी के लिए है, इसको हम ऐसे करके फोल्ड करेंगे, जिसमें ये सवा दो इंच या दो इंच के करीब ये रखेंगे चौड़ाई इसकी, ये आ जाएगी। और सात इंच या छः इंच इसकी लंबाई हमें चाहिए, जो दवाई दबने के बाद में छः इंच के करीब तैयार आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से, और ऐसे करके हम ये मियानी काट लेंगे। ये मियानी काटने के बाद में हल्की सी ये यहाँ पे नोक निकल जाती है ना, इसको इस तरीके से गुलाई कर लेंगे। ये मियानी भी हमारी कट गई। और जो यह हमारा कपड़ा जो बचा है इसमें से हम बेल्ट निकालेंगे। तो बेल्ट निकालने के लिए हमें सबसे पहले जो है ये दोनों पल्ले एक बराबर इस तरीके से बिछा देने हैं। ये देखिए, और बिछाने के बाद में जो ये कन्नी वाली साइड है, इसको करीब डेढ़ इंच के बराबर ये पट्टी इस तरीके से काट देनी है। ये पट्टी हमने जो काटी है, इससे हम अपना नाड़ा बनाएंगे जो pajami के लिए है। ये देखिए वो हमारी किनारी भी निकल गई। अब हम ये नौ इंच चौड़ा बेल्ट जो है इसको इस तरीके से नौ इंच के ये भी निशान लगा लेंगे और नौ इंच का ये बीच में, और इसको स्केल से इस तरीके से ये सीधा कर देंगे। ये देखिए आप बेल्ट जो भी रखेंगे, जो आपने हिप नापी है सूट की, अगर वैसे एकदम टाइट करके जो नापी जो नाप होता है तो उससे टोटल दस इंच एक्स्ट्रा काट लें। अगर आपकी चालीस इंच हिप है तो आप पचास इंच बेल्ट काटेंगे। और अगर आपका सूट है, सूट दिया है ना आपका, और उसके हिसाब से अगर आपको बेल्ट रखनी है तो जो कमीज़ की हिप तैयार होती है उससे तीन इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, मतलब एक साइड से टोटल हो जाएगी आपकी दोनों साइड से छः इंच एक्स्ट्रा। तो बेल्ट जितनी हमें हिप है हमारे पास में, हम उस हिसाब से इसकी बेल्ट काट लेंगे और काटने के बाद में इसकी सिलाई करके आपको बताते हैं। ये देखिए हमें इसको सिलने से पहले सबसे पहले क्या करना है, ये हमें एक पल्ले पे निशान है तो दूसरे पे भी हमें उठाना है। ये दो पल्ले उठा के इस तरीके से ऐसे हम निशान लगाएंगे। ये नीचे वाले पल्ले हैं इसके जो हमने काटे थे ये आ गए। उसके बाद में यही पल्ला जो उठाएंगे और एक पल्ला ये वाला उठाएंगे और ये इस तरीके से हम ये सारे निशान, ये देखिए ये हमने इस पल्ले पे ये निशान उठा लिए हैं इस तरीके से। अगर आपके पास गरारी है तो गरारी से निशान उठा लें, नहीं तो ये ऐसे करके निशान लगा लें। और ये पल्ला एक पकड़ेंगे इस तरीके से। देखिए ये जो निशान लगे हैं ये साइड अंदर की साइड जाएगी और इस तरीके से जो हमने ये पीस काटे हैं इसके साथ में ये नीचे की साइड से मिलाएंगे बराबर, इसको नीचे नहीं छोड़ेंगे। ऊपर जितना भी निकल रहा है निकलने दें। देखिए हमारा तो नहीं निकल रहा है, ऊपर निकल जाएगा तो ये छट जाएगा। ये देखिए इस तरीके से इसको इस तरीके से ये देखिए यहाँ पर पक्का कर लेंगे। ये जो जोड़ लगेंगे ना ये दोनों अलग अलग साइड से आएंगे, एक रुक के नहीं आएंगे। तो इसको भी हम इसी तरीके से ऊपर की साइड, ये देखिए ये इस तरीके से नीचे बराबर करके और इसको इस तरीके से ये सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, ये देखिए ये मैंने दोनों जोड़ जोड़ लिए हैं और ये हल्का हल्का निकल रहा है, इसको इस तरीके से छांट देंगे। और ये जो कोना है इसको भी, अब ये जो हमने मियानी काटी है ये देखिए इसको इस तरीके से, ये सीधी तरफ है, ये मियानी उठाएंगे, ये इसको इस तरीके से ये सिलाई यहाँ पर पक्की करेंगे। ये और एक जगह होती है थोड़ी सी, तो इसको हल्का सा ऐसे और ये खींच लेंगे ऐसे, और ये सिलाई यहाँ पे उतार देंगे। ये देखिए, और इसको इस तरीके से नखून से सीधा कर लेंगे। ये इसी तरीके से दूसरी वाली लगा देंगे। ये देखिए, ये हमने दोनों म्यानी ये जोड़ ली है और ये एक दूसरे के ऊपर एक एक पल्ला रख लिया है। इसको इस तरीके से हम ये लेके और ये यहाँ पे पक्का करके इस तरीके से जोड़ लेंगे। ये देखिए, और ये इस तरीके से यहाँ पे लाके पहले इसको मिला लें, क्योंकि ये दोनों पल्ले और एक होते हैं। फिर इसको ऐसे ये खींच लेंगे पीछे, यहाँ पर पक्का कर लेंगे और इसी तरीके से दूसरी साइड भी लगा लेंगे। ये देखिए, ये दोनों सिलाइयाँ मैंने लगा ली हैं। और सिलाई लगाने के बाद में हमें सबसे पहले ये करना है कि ये बेल्ट है, इसको बेल्ट को हम नाप लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, जो हमारा ये सिलाई जो लगा रखी है, ये इसको यहाँ पे भी इधर सिलाई जाएगी तो इसके बराबर रख के और इस तरीके से करीब पाँच इंच ये कम करके हम ऐसे करके ये कट लगा लेंगे। इतनी बीच में हम यहाँ पे हल्की हल्की चुन्नट डाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये ऐसे करके, क्योंकि pajami में अगर घेरा ज़्यादा कोई लूज मांगता है तो उसमें चुन्नट ज़्यादा पड़ेंगी, नहीं तो कम पड़ेंगी ऐसी। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, ये हल्की हल्की चुन्नट आएंगी। अब हम इसको इस तरीके से लेके इधर रख लेंगे। और ये बेल्ट है जो, इसमें देखिए एक ऐसे करके अगर आप चाहें तो निशान लगा लें एक पौना इंच का, और ये डेढ़ इंच का ये निशान लगा लें। ये देखिए इस तरीके से, और ये यहाँ पर पक्का करके और इसको हम इतना ये उठा के सिलाई को इसे छोड़ देंगे और फिर यहाँ पे भी पक्का करेंगे ऐसे इस तरीके से, यहाँ पर पक्का कर लेंगे। और ये जो धागा है इसको इस तरीके से काट देंगे और ये हम ऐसे करके यहाँ पे फिर हमें इसको फोल्ड करके ऐसे सिलाई लगाएंगे ताकि इसके धागे ना निकले। ये देखिए, और इसी तरीके से हम ये वाली साइड भी लगाएंगे। ये देखिए, और ये सिलाई लगाने के बाद में हमें इस बेल्ट को इस तरीके से पकड़ के ये वाली साइड भी हमें एक पैर के उससे जोड़ देनी है ऐसे पक्की करके। ये देखिए, और यहाँ पे भी पक्की कर लेनी है। और ये पक्की करके जैसे हम सलवार में नेफा फोल्ड करते हैं उसी तरीके से हम इसको इस तरीके से डेढ़ इंच का करीब अंदर मार्जिन के साथ में इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे पक्का कर लेंगे ऐसे। ये देखिए, ये आधा इंच अंदर चला गया और ये करीब डेढ़ इंच ऐसे। ये देखिए, ये इसी तरीके से मैं पूरी सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए, ये हमने पूरा नेफा फोल्ड कर लिया है। अब इसको हम इस तरीके से बेल्ट को ये डबल कर लेंगे और जो हमने ये पल्ले में चुन्नट डाली थी इसको हम इस तरीके से नाप लेंगे। ये ये देखिए, ये हल्का सा करीब एक डेढ़ इंच के करीब इधर बैग में निकल रहा है, तो हम हल्की सी ऐसे करके कट लगा के इसको और ये बैग में प्लेट डाल देंगे। और इस बेल्ट को इस तरीके से ये सीधा रख के और ये बेल्ट जो ये हमें जहाँ पे नाड़ा डालना होता है इसका ये सेंटर से ऐसे मिलाएंगे। ये देखिए, और इसको इस तरीके से आधा इंच के मार्जिन से हम ये बेल्ट चढ़ा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से, ये इसी तरीके से मैं ये पूरी सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए, ये मैंने पूरी बेल्ट इस तरीके से चढ़ा दी है। और ये इसके ऊपर अगर आप चाहें ओवरलॉक करके एक पैर की भी सिलाई लगा सकते हैं। मैं इस पर बिल्कुल किनारे की सिलाई लगाऊंगा। ये देखिए, इस तरीके से, इस तरीके से, ये देखिए, इसी तरीके से ये मैं पूरी बेल्ट पे सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए, ये मैंने पूरी सिलाई लगा ली है। और सिलाई लगाने के बाद में हम इसको इस तरीके से पकड़ के ये जो इसका बॉटम है नीचे, इसको हम फोल्ड करेंगे। जो हमने निशान लगाया था उसी हिसाब से आप जितना निशान लगाएं आप फोल्ड कर लें। ये देखिए, इस तरीके से। और ये दूसरा वाला पल्ला जो है इसको भी हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये मैंने दोनों मोरियों में सिलाई लगा ली है। अब इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये ये जो निशान वाला पल्ला है इसको ऊपर की साइड रख के और ऐसे करके यहाँ पर पक्की कर लेंगे ऐसे करके। और ये देखिए, जो मैंने कट लगाए थे तो मैं कह रहा था आपको बताऊंगा, ये इसको अब ये जो सिलाई लगाएंगे तो ये काम आएंगे। ये ऐसे करके दोनों कट पकड़ लेंगे। ये ये देखिए यहाँ पे लगा के रोक लेंगे। फिर ये जो दूसरा वाला कट लगाया था इन दोनों को ऐसे करके पकड़ेंगे और इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से लगा लेंगे। इसी तरीके से मैं पूरी सिलाई लगा लूँगा। ये देखिए ये मैंने पूरी सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद में इस पर एक सिलाई और लगती है। ये देखिए ये औरेब होता है तो इसको हम इस तरीके से खींचेंगे। ये देखिए ये चटक रहा है, ये सिलाइयाँ टूट जाती हैं, इसलिए एक सिलाई को ऐसे करके औरेब वाली जगह से ये खींच लें ऐसे। ये देखिए इधर कम हो गया। ये देखिए अब ये जो दूसरी वाली सिलाई लगाएंगे इसको हम इस तरीके से पीछे हाथ रख लेंगे ऐसे करके खींच के इस तरीके से। ये देखिए ये इस तरीके से पीछे हाथ रख के खींचते जाएंगे और सिलाई लगाते रहेंगे। ये देखिए अब आप इसको ऐसे खींचेंगे, ये सिलाई नहीं टूटेगी। ये हमारी pajami बन के तैयार है। अब हम नाड़ा बना लेते हैं। ये देखिए ये हमने नाड़ा बना के यहाँ पे लगा दिया है। ये यहाँ पे लगा रहेगा तो आप जब भी कभी भी पहनेंगे इसको यहाँ से खोल लें और नाड़ा डाल लें। ये देखिए ये बनने के बाद में कुछ इसकी इस तरीके से लुक आएगी। और वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.